नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with abhi में। Champion GK series class number आज हमारा जो होने वाला है ट्वेल्थ, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर ले, अभी तक हमने ग्यारह क्लास, मतलब जिसमें से एक क्लास को अगर हम हटाते हैं तो पूरा का पूरा दस क्लास हमने पूरा आर्ट एंड कल्चर को कंप्लीट किया, ठीक है। चाहे कोई भी टॉपिक हो आपका, टेम्पल्स हो, चाहे आपकी फेस्टिवल्स हो, स्टेट वाइज मैंने देखा सारी चीज़ें। उसके बाद आपकी Folk Dance देखा, Classical Dance देखा, फिर हमने पेंटिंग्स देखे, फॉक पेंटिंग जो लोक चित्रकला थे, ठीक है, उससे रिलेटेड जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं वो सब कुछ देखा हमने, यूनेस्को लिस्ट देखा, जितने भी इंपॉर्टेंट एक्ट आए हुए थे वो सब कुछ हमने एक एक टॉपिक वाइज और चीज़ों को काफ़ी मतलब मेमोरी ट्रिक से मैंने आपको सारी चीज़ें याद भी करवाई, ठीक है। तो आप में से कोई भी अभी तक आपने ये ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है, आपको देखने को मिलेगा स्मॉल लेटर में focus study with abhi, ठीक है। तो आप सर्च आउट करेंगे Telegram group में स्मॉल लेटर में focus study with abhi, या फिर आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से इस ग्रुप को जरूर से जरूर ज्वाइन करें। जितनी भी अपडेट हो क्लास की या कंटेंट की सारी चीज़ें वहीं पर अवेलेबल कराई जाएगी आपको, ठीक। तो चलिए अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो होगा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, और आज ही हम इसे पूरा का पूरा एटलीस्ट थर्टी फाइव प्लस हम लोग इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को कंप्लीट करेंगे और जितने भी फैक्ट इसके बनते हैं सब कुछ हम लोग देखेंगे। उसके जो अभी लेटेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं या फिर उनका अभी जो अभी लेटेस्ट सम्मेलन या फिर सबमिट होने वाला सब कुछ, ठीक है। बाइलिंगुअल ये कंटेंट है हमारा। अब जो है स्टैटिक पहले हम लोग कंप्लीट कर ही लेते हैं, इसके बाद हम लोग स्पोर्ट्स सेक्शन को देखेंगे, ठीक है। उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें सारी कंप्लीट होती चली जाएगी, ठीक है। तो इसके बाद आर्ट एंड कल्चर का मैं सोचा हूँ कि एक मास्टर वीडियो बना दूँ, ठीक है। अभी तक जितना चीज़ मैंने पढ़ाया उसको रिवाइज़ करवा दूँ, ठीक। और एक और वीडियो में आर्ट एंड कल्चर की ही जितने भी सवाल पूछे गए हैं दो हज़ार बीस में, दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस में, ठीक है, जो TCS ने जो सवाल पूछे वो सारा मैं दिखा दूं कि किस तरह आपके सारे के सारे सवाल बनते हुए निकल रहे हैं। तो आप इनमें से कोई भी एग्जामिनेशन की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इस सीरीज को आपको ज़रूर से ज़रूर फॉलो आउट करना चाहिए। चलिए, तो आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की। तो थोड़ा सा ये लंबी वीडियो हो गया क्योंकि हर चीज़ यहाँ पे मैंने कवर इसका कर दिया, ठीक। तो इसके बाद फिर आपको कहीं से और भी कोई चीज़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले जो आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन आ रहा है वर्ल्ड बैंक, तो विश्व बैंक हिंदी में हम इसे कहेंगे। सबसे पहले तो आपका इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर आपसे पूछा जाता है। देखिए क्या क्या आपसे सवाल पूछा जाएगा। एक तो आपका पहले एस्टेब्लिशमेंट ईयर पूछा जाएगा, उसकी हेडक्वार्टर पूछी जाएगी, ठीक है, उसके लेटेस्ट अभी प्रेसिडेंट कौन है, या फिर उससे अभी लेटेस्ट कोई भारतीय अगर उनके सदस्य बने हैं, या फिर उनके लेटेस्ट कोई भी मेंबरशिप भारत का कोई भी पर्सन अगर बना हुआ है तो वो आपसे पूछा जाएगा। और लेटेस्ट अभी उनका कोई सबमिट होने वाला है तो वो आपसे पूछा जाएगा, ठीक, कहाँ हुआ है और कहाँ होगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं वर्ल्ड बैंक को। वर्ल्ड बैंक की अगर एस्टेब्लिशमेंट ईयर की अगर बात कर ली जाए तो ये कब हुई थी, नाइनटीन फोर्टी फाइव में, ठीक है। तो नाइनटीन फोर्टी फाइव में इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है। नेक्स्ट आपकी इसकी हेडक्वार्टर अगर पूछ ली जाए तो वाशिंगटन डीसी, ठीक, वाशिंगटन डीसी है इसकी हेडक्वार्टर। और अगर आपसे पूछ लिया जाए तो ये थोड़ा सा डीपली क्वेश्चन हो जाता है, लेकिन फिर भी वर्ल्ड बैंक की जो स्थापना की गई थी, ठीक है, इस्टेब्लिशमेंट जो की गई थी, इसकी जो अभी कल्पना की गई थी, मतलब जिसकी जो इसकी नींव रखी गई थी उन्नीस सौ चौवालीस में ब्रेटन वुड सम्मेलन, ठीक है, ब्रेटन वुड ब्रिटन वुड सबमिट कहेंगे आप इसे इंग्लिश में। ब्रिटन वुड सबमिट में इसकी अभिकल्पना की गई थी या इसकी नींव रखी गई थी, ठीक है। बोल सकते हो पिलर जो इसका होगा वर्ल्ड बैंक का, जो इसकी रखी गई थी, जिसकी जो वो सबमिट थी ब्रेटन वुड सम्मेलन या ब्रेटन वुड समिट। आपसे पूछा जाता है कि ये समिट कब हुआ था, तो 1944 में हुआ था, ठीक है। इसी समिट में आपका वर्ल्ड बैंक का स्थापना हुआ था और साथ के साथ इसी समिट में आपका आईएमएफ, ठीक ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, ये आगे हम लोग देखेंगे। इस दोनों इसी समिट में दोनों की स्थापना की बात की गई थी, ठीक। नेक्स्ट, इसके जो मैनेजिंग डायरेक्टर है एंड वर्ल्ड बैंक ग्रुप और जो uh, मतलब कि एंड वर्ल्ड बैंक चीफ जो फाइनेंशियल ऑफिसर है वो कौन है, तो अंशुला कांत है, ठीक है। तो आपको याद रखना है अंशुला कांत जो है मैनेजिंग डायरेक्टर भी है, ठीक है, वर्ल्ड बैंक के, और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर भी कौन है, तो अंशुला कांत ही है। नेक्स्ट, विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार अगर पूछ लिया जाए वर्ल्ड बैंक एजुकेशन एडवाइजर कौन है, तो रंजीत सिंह डिसाले है। देखिए जो लोग भी अगर भारतीय अगर इनके कोई भी बने हुए हैं, इनके चाहे वो डायरेक्टर हो, चाहे वो अध्यक्ष हो, चाहे भारत उसका सदस्य बना है, अगर वो भारतीय है, ठीक है, या भारतीय मूल के हैं, इंडियन ओरिजिन के हैं, तो वो आपका नाम पूछा जाता है करंट में। तो ये सारा करंट अफेयर का मैंने यहाँ रखा है, तो आपको याद रखना है कि वर्ल्ड बैंक के जो एजुकेशन एडवाइजर जो है, ठीक है, कौन है, तो रंजीत सिंह डिसाले, ठीक है, कौन है, तो Ranjit Singh Disale. Another name of World Bank आपसे पूछा जाता है कि वर्ल्ड बैंक का अन्य नाम क्या है, तो आईबीआरडी होता है, ठीक है। आईबीआरडी के नाम से भी हम जानते हैं वर्ल्ड बैंक को। तो आप इसका फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछा जाता है तो आप बोलेंगे international bank for reconstruction and development, ठीक है। चीज़ें समझ में आ रही है कि another name of World Bank क्या है, वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक का अन्य नाम क्या है, तो आईबीआरडी है, यानी कि international bank for reconstruction and development, ठीक। नेक्स्ट, मोंटेक अहलूवालिया, ठीक है, मोंटेक अहलूवालिया जो है named member of World Bank IMF high level adviser group. मतलब ये है कि देखिए वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ दोनों इंस्टीट्यूशन के जो उच्च स्तरीय सलाहकार समूह के सदस्य कौन बने, तो अहलूवालिया बने, ठीक है। तो वही लिखा हुआ Montek Ahluwalia named member of World Bank and IMF high level adviser group, ठीक है। तो इसके जो उच्च स्तरीय सलाहकार के सदस्य जो बने कौन बने, तो अहलूवालिया जो एक इंडियन है, ठीक। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके पॉइंट, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक बार फिर से मैं रिकॉल कर दूँ, सबसे पहले इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर आपको याद रखना 1945 है। हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी है। अगर इसकी सब, अगर बात कर लिया जाए इसकी जो अभिकल्पना की गई थी, न्यू की न्यू रखी गई थी ब्रेटन वुड समिट में 1944 में। अभी प्रेजेंट में प्रेसिडेंट कौन है, तो माल पास है, माल से समझ सकते हैं पैसा, और वर्ल्ड बैंक बैंक है तो पैसा, ठीक है, इससे भी आप समझ सकते हैं। मैनेजिंग डायरेक्टर जो वर्ल्ड बैंक है और chief financial officer World Bank के कौन है, तो अंशुला कांत है, एक भारतीय है वो। और विश्व बैंक के शिक्षा सलाहकार वर्ल्ड बैंक एजुकेशन एडवाइजर बिल्कुल लेटेस्ट अभी अपॉइंट हुए हुए है, तो रंजीत सिंह डिसाले आपको याद रखना है। और अनदर नेम, अन्य नाम वर्ल्ड बैंक का क्या है, तो आईबीआरडी है, जिसका full form international bank for reconstruction and development है। और आपको याद रखना है अहलूवालिया जो है वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ के उच्च स्तरीय सलाहकार समूह के सदस्य बने, ठीक। नेक्स्ट जो हमारा इंस्टीट्यूशन होने वाला है आईएमएफ।
अगर यहाँ बात कर लिया जाए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका जो होता है फुल फॉर्म, तो ये फुल फॉर्म भी आपको याद होने चाहिए। सबसे पहले तो इसका एस्टैब्लिशमेंट ईयर आपको याद होना चाहिए कब है, 1945। सेम एज इट इज़ जो वर्ल्ड बैंक की जब स्थापना एस्टैब्लिशमेंट हुई थी वही आपकी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की भी होगी। इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है तो वाशिंगटन डीसी है। नेक्स्ट सेम है, ये तीनों पॉइंट आपको सेम ही है, वर्ल्ड बैंक हो चाहे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हो। 1944 में ब्रेटन वुड समिट जो हुआ था उसी में इसकी नींव भी रखी गई थी। इसके जो प्रेसिडेंट है कौन है तो क्रिस्टलिना जॉर्जियाबा है, ठीक है, तो जॉर्जिबा है, तो आप इसका प्रोनाउंसिएशन देख लेंगे, क्रिस्टलिना आप याद रखेंगे, क्रिस्टलिना जॉर्जिबिया, ठीक। नेक्स्ट आपका ये आपको इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी भारतीय है, तो फर्स्ट डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर जो बने हैं, उप प्रबंध निदेशक जो है गीता गोपीनाथ है, ठीक है, गीता गोपीनाथ जो है भारतीय मूल के है ये भी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना इतना इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से, ठीक है। और भाई घर पे छठ पूजा है तो इसके लिए थोड़ा सा हो सकता है वीडियो एक दो दिन शायद ना आ पाए, ठीक, तो ये थोड़ा सा मैनेज करना, बाकी फिर एक नवंबर से सब कुछ स्मूथ हो जाएगा और एलपी की भी क्लासेस चलेगी, ठीक। तो यहाँ पर मैं एक बार रिकॉल करवा दूँ आईएमएफ की establishment 1945, headquarter Washington DC, Bretton Woods summit में ही इसकी अभी कल्पना की गई थी। देखिए आपसे एग्जाम में पूछा गया कई बार ब्रेटन वुड सम्मेलन कब हुआ था, तो 1944 में ही, इसी के समिट में ही आपका आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की स्थापना की गई थी, ठीक है, बात रखी गई थी इसी समिट में। प्रेसिडेंट कौन है, very very important, Kristalina Georgieva, आप जाकर देखें पिछले जितने भी एग्जाम हुए हैं यहाँ से आपके सवाल बने हैं। और फर्स्ट डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है, तो भारतीय है गीता गोपीनाथ। थर्ड जो आपका इंस्टीट्यूशन है गेट, यानी कि general agreement tariff on trade है, आपका फुल फॉर्म याद रखना है। इसका भी स्टैब्लिशमेंट ये सेम है 1945। हेडक्वार्टर कहाँ है तो जिनेवा है, और इसका जो अभी न्यू नाम है इसका डब्ल्यू टी ओ, आप इसका फुल फॉर्म याद रखेंगे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। नेक्स्ट इसके प्रेसिडेंट कौन है, कौन है तो नाजो नागोजी ओजोन ओकोंजो इवेला, ठीक है, ईवेला, ईवेला है, तो ईवेला से आप याद रखेंगे ई वाला, ठीक है, ई वाला, ठीक है, ई वाला आपको ट्रेड करना है, टी से ट्रेड और ई वाला आपको ट्रेड करना है, ये भी याद रखेंगे। डब्ल्यू टी ओ का full form world trade organisation है, ये न्यू नेम है किसका, जी ए डबल टी है। तो एग्जाम में आपको गेट कभी नहीं मिलेगा, आपको गेट से आपका फुल फॉर्म पूछ लेगा general agreement tariff on trade, लेकिन इसका जो अब न्यू नाम से आपसे क्वेश्चन बनेगा कि डब्ल्यू टी ओ की स्टैब्लिशमेंट कब है, तो यही बोलेंगे, आपको गेट ना पूछ करके पूछा जाएगा डब्ल्यू टी ओ का स्टैब्लिशमेंट ईयर 1945, हेडक्वार्टर कहाँ है जिनेवा, प्रेसिडेंट कौन है तो ई वाला है। टोटल इसके मेंबर्स कितने हैं आपको ये याद रखना है, 164 टोटल मेंबर है। और लेटेस्ट जो अभी इनका सदस्य जो बने हैं, मेंबर जो बने वो है अफगानिस्तान, ठीक है। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट आपका अभी लेटेस्ट करंट अफेयर से अगर बात कर लिया जाए तो विश्व व्यापार संगठन समिति के जो अध्यक्ष है, W H O expert advisory committee के जो अध्यक्ष है वो कौन है, तो अनवर हुसैन शेख है, जो एक भारतीय, ठीक है। तो एक्सपर्ट एडवाइजरी कमेटी के जो अध्यक्ष बने हैं, प्रेसिडेंट बने हैं आप बोल सकते हो, तो अनवर हुसैन शेख बने हैं, भारतीय जो। Next W H O World Health Organization, very very important.
तो यहाँ से सबसे पहले तो आपको एस्टेब्लिशमेंट याद रखना है सात अप्रैल 1948। देखिए 1945 में हमने तीन चीज़ें देखा, वर्ल्ड बैंक देखा, आईएमएफ देखा और आपका गेट या फिर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। WHO की बात कर लिया जाए तो जस्ट तीन साल बाद 1948 में आपका क्या होता है, वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्टैब्लिशमेंट होती है। कौन सी डेट है तो सात अप्रैल, और यही सात अप्रैल आपकी क्या है, वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है, ठीक है। सात अप्रैल को ही वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है। इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है तो जिनेवा में है। कहाँ है जिनेवा? स्विट्जरलैंड में, ठीक। इसके प्रेसिडेंट कौन है तो आपको पता ही होगा, टेड्रोस, टेड्रोस एडहनोम, और आप इसका प्रोनाउंसिएशन देख लेंगे, ठीक है। और इंडियन ओरिजिन जो है अनिल सोनी जी जो है इसके first CEO of W H O के, बहुत पेड क्वेश्चन है ये, पूछा गया था बहुत ही, और डब्ल्यू एच ओ काफ़ी फेमस है जब से कोरोना आया हुआ था तो, तो डब्ल्यू एच ओ के पहले सी ई ओ जो बने थे वो पहले भारतीय मूल के थे व्यक्ति कौन थे तो अनिल सोनी थे, ठीक है। अनिल सोनी जी जो थे पहले सीईओ रह चुके हैं डब्ल्यू एच ओ के, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के। सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस, सात अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे, हेडक्वार्टर कहाँ है तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में। इसलिए हम लोग सात अप्रैल को ही वर्ल्ड हेल्थ डे भी मनाया जाता है, क्योंकि स्टैब्लिशमेंट ही इसका किया गया था सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में। नेक्स्ट जो आपकी इंस्टीट्यूशन है U N H R C, very very important, full form, full form आपसे पूछा जाता है, United Nation Human Right Council, ठीक है। United Nation Human Right Council, इसकी स्टैब्लिशमेंट आपको याद रखना है दो हज़ार छह में। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी तो दो हज़ार छह में हुई थी। दस दिसंबर को हम लोग मनाते हैं मानवाधिकार दिवस, ठीक है, विश्व मानवाधिकार दिवस यानी कि वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे। और हेडक्वार्टर कहाँ है तो जिनेवा स्विट्जरलैंड कहेंगे। और प्रेसिडेंट कहाँ इनके कौन है तो फेडरिको विलेगास, ठीक है, फेडरिको विलेगास, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो है institution I U C N, International Union Conservation for Nature, इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर आप देखेंगे 1948 है। इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है तो जिनेवा में है। और ये क्या करती है, रेड डाटा बुक लिस्ट जारी करती है। तो आपको याद रखना सबसे पहले जो रेड डाटा बुक जारी की गई थी 1963 में, ठीक है। जितने भी जीव जो विलुप्त हो गए, ठीक है, या जो भी कोई भी ऐसे वन्य जीव, ठीक है, जो विलुप्त के कगार पर पहुंच गए हैं तो उसको रेड डाटा बुक लिस्ट में डाल दिया जाता है, ठीक है, ताकि उस पर मतलब कि पूरी की पूरी जो होती है गवर्नमेंट पे उस पर नज़र होती है और उसकी जाति को लुप्त होने से रोकने के प्रयास में, ठीक है। तो ये रेड डाटा बुक आपका होता है। रेड डाटा बुक को जारी कर कौन करता है तो आई यू सी एन जारी करता है, ये भी आपसे पूछा है एन टी पी सी में। ये कब जारी किया गया था सबसे पहली बार तो 1963 में किया गया था, ठीक। Next World Wide Fund for Nature, जो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ होता है, World Wide Fund for Nature जो होता है, ये आई यू सी एन के अंदर, इसी के अंदर इसकी एक संस्था और है World Wide Fund for Nature, ठीक है। इसकी हेडक्वार्टर आपसे पूछा जाएगा तो ग्लैंड कहेंगे, जो कहाँ है स्विट्जरलैंड में। और इसकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई थी तो 1961 में की गई थी। कब की गई थी तो 1961 में की गई थी। नेक्स्ट इंस्टीट्यूशन की बात की जाए तो I L O, International Labour Organisation, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके प्रेसिडेंट कौन है तो गिलबर्ट एफ होंगबो है, ठीक है, गिलबर्ट एफ होंगबो है। प्रेसिडेंट जो है प्रेसिडेंट ऑफ गवर्निंग बॉडी जो इनके, ठीक है, गवर्निंग बॉडी के जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, तो अपूर्व चंद्रा है, अपूर्व चंद्रा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये भी एक भारतीय हैं, तो ये याद रखना। इसके हेडक्वार्टर कौन है लेबर ऑर्गेनाइजेशन के, तो है जेनेवा स्विट्जरलैंड। प्रेसिडेंट कौन है, तो गिलबर्ट एफ होंगुबो है, और इसके प्रेसिडेंट कौन है गवर्निंग बॉडी के, तो अपूर्व चंद्रा है। नेक्स्ट एट्थ नंबर में जो है U N H C R, United Nation High Commission for Refugee, ठीक है, United Nation High Commissioner for Refugee, इसके हेडक्वार्टर आपको केवल याद रखना है कहाँ है, तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ये कहाँ है, तो हेडक्वार्टर जेनेवा, ठीक है। तो देखिए अभी तक, अच्छा एक और है रेड क्रॉस जो है, इसकी हेडक्वार्टर कहाँ आपको याद रखना है, जेनेवा। इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर भी आपको याद रखना है 1963, ठीक है, 1963। UNCTAD is a very very important है आपके, इसके फुल फॉर्म एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो अंकटाड का जो फुल फॉर्म होता है United Nation Conference on Trade and Development, ठीक है, United Nation Conference Conference on Trade and Development. Headquarter कहाँ है, तो जेनेवा में। देखिए अभी तक जितना भी हमने देखा ग्यारह तक, तीन छोड़ करके, तीन कौन कौन से, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ और आपका गेट या फिर बोले तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जो कहाँ था आपका, सॉरी गेट तो आपका जेनेवा में ही था, मतलब दो, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, ठीक है, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ, इसकी हेडक्वार्टर कहाँ थी, वाशिंगटन डीसी थी, ठीक है, वाशिंगटन डीसी। और यहाँ से फिर हमने जितना भी देखा, चाहे गेट हो आपका, नेक्स्ट हमने डब्ल्यू एच ओ देखा, उसके बाद U N H R C देखा, उसके बाद हमने फिर आई you C N देखा, I L O हो गया, U N H C R हो गया, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल हो गया, रेड क्रॉस हो गया, अंकटाड, ये सभी का हेडक्वार्टर कहाँ था, जेनेवा। एक जगह चीज़ें आपको याद होने में दिक्कत ना आए। अब हम चलेंगे United National Development Programme, full form सबसे पहले याद करेंगे आप, यहाँ ई छूट गया, ठीक है, तो यहाँ पर ई होगा प्रोग्राम में। तो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर कहाँ है, तो न्यूयॉर्क में है। इसके प्रेसिडेंट कौन है, तो अकिम स्टेनर है। और अंडर सेक्रेटरी जनरल की अगर बात कर लिया, अंडर महासचिव जो है इसके, ठीक है, एंड एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेटर कौन है, आ, मतलब कि under under secretary general and associate administrator of the UNDP. तो यहाँ पर जो है नाम छूट गया आपका, अंडर सेक्रेटरी जनरल कह रहे अंडर महासचिव या फिर एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर जो यूएनडीपी के कौन है, तो आप यहाँ पे लिख लेंगे उषा राय, ठीक है, ये भी भारतीय है, मोनारी, ठीक है, उषा राय मोनारी, ये करंट अफेयर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। उषा राय मोनारी जो होता है इनके, मतलब ये भारतीय हैं जो यूएनडीपी के, ठीक है, समझिएगा, जो उषा राय मोनारी क्या है, उषा राय मोनारी जो एक भारतीय हैं जो यूएनडीपी के एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर भी हैं और अंडर महासचिव भी है। तो ये आपसे पूछा जाए क्योंकि ये एक भारतीय हैं। तो सबसे पहले यूएनडीपी का full form United Nation Development Programme, headquarter कहाँ है, तो न्यूयॉर्क में है। प्रेसिडेंट कौन है, तो अकिम स्टेनर है। अंडर सेक्रेटरी जनरल यूएनडीपी के और एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर यूएनडीपी के कौन है, तो आप जवाब देंगे उषा राय मोनारी जो भारतीय हैं, ठीक। Next UNICEF, very very important आपके पॉइंट एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। फुल फॉर्म सबसे पहले United Nation United Nation Children Fund, ठीक है, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड, इसके भी हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क, क्योंकि अब हमें न्यूयॉर्क को देखना है तो न्यूयॉर्क के जितने भी इंस्टीट्यूशन है जिसके हेडक्वार्टर सब एक जगह आपको मिल जाएगा। इसके स्टैब्लिशमेंट ईयर की बात कर ली जाए तो 1946, और इसके जो प्रेसिडेंट है कैथरीन, आपको याद रखना है कैथरीन एम रसेल, ठीक है, कैथरीन एम रसेल। और जो सर्व शिक्षा आपका अभियान है और मिड डे मील जो है स्टार्ट किया गया था किसके द्वारा, तो यूनिसेफ के द्वारा ही स्टार्ट किया गया, ठीक है। सर्व शिक्षा अभियान और mid day meal started by UNICEF, ठीक, याद हो गया होगा आपको। नेक्स्ट चलेंगे Uno, तीन हमने देखा, एक तो आपका यूएनडीपी देखा, ठीक है, उसके बाद हमने देखा यूनिसेफ देखा जिसकी हेडक्वार्टर कहाँ थी, तो आपकी न्यूयॉर्क थी। और अब हम देखने वाले हैं Uno को, जिसका भी हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यूयॉर्क यूएसए में। इसका स्टैब्लिशमेंट ईयर याद रखना है 24 अक्टूबर 1945 और विथ डेट मंथ आपको याद रखना होगा इसे। और इंडिया जो है आठ बार, भारत जो है आठ बार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी अध्यक्ष बन चुका है, ठीक है। नेक्स्ट यूएनईपी, आप यहाँ से जो है इसका हेडक्वार्टर चेंज होगा, तो तीन आपको न्यूयॉर्क का मैंने बताया और दो मैंने आपको कहाँ की बताई, तो वो आपका था वाशिंगटन डीसी की, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ। तीन यहाँ पे आपका था कौन कौन सा, तो एक आपका था यूएनडीपी हो गया आपका, ठीक है, यूनिसेफ हो गया आपका, और आपका यूएन Uno हो गया, ठीक है, यूएनडीपी, यूनिसेफ और Uno. अब नेक्स्ट हम लोग चलेंगे यूएनईपी यानी कि United Nation Environment Programme, very very important. सबसे पहले तो इसका स्टैब्लिशमेंट ईयर आपको याद होना चाहिए 1972, हेडक्वार्टर कहाँ है, नैरोबी केन्या में है। और इसकी 5 जून को जो होता है हम लोग क्या मनाते हैं, वर्ल्ड इन्वायरमेंट डे मनाते हैं, ये सभी को पता होगा। और इसके प्रेसिडेंट कौन है, तो इंगर एंडरसन है, ठीक है, इसके प्रेसिडेंट कौन है, इंगर एंडरसन। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अब देखिए अभी बाद में जो भी ये वीडियो देखेंगे तो हो सकता है अगर उनके प्रेसिडेंट चेंज हो गया तो आप इसे क्या करेंगे, अपडेट कर लेंगे अपने कंटेंट में, ठीक है। नेक्स्ट सार्क की अगर बात कर लिया जाए तो सार्क का फुल फॉर्म आपको याद रखना, South Asian Association for Regional Cooperation. इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर जो है 1985 है, हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में। टोटल मेंबर्स जो है इसमें टोटल आठ मेंबर्स है, जिसमें अफगानिस्तान है, पाकिस्तान है, इंडिया है, नेपाल है, भूटान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका और मालदीव है, ठीक। और इसके लास्ट मेंबर जो, इसके लास्ट सदस्य जो बनने वाले हैं यानी कि लेटेस्ट मेंबर जो इनके बने हैं कौन, तो अफगानिस्तान। आसियान की अगर बात कर लिया जाए तो सबसे पहले फुल फॉर्म याद रखेंगे Association of South East Asian Nation, ठीक है। और इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर भी है आपका 1967 है, जिसकी हेडक्वार्टर कौन है, कहाँ है, तो इंडोनेशिया जकार्ता में है। और इसमें टोटल 10 मेंबर है, ठीक है। इसमें भारत इसका मेंबर नहीं है, कंफ्यूज में सब लोग टिक करके आते हैं इंडिया को, तो याद रखें आसियान में इंडिया इसकी मेंबर नहीं है। नेक्स्ट इसका आपको सबमिट याद करना है, करंट अफेयर में इसे अपडेट कर दिया जाएगा, बाकी मैं तो कम आपको करंट अफेयर भी कराने ही वाला हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बिम्स्टेक जो है आपका, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा गया है कई बार, अभी लेटेस्ट जस्ट एनटीपीसी में भी इसका सवाल देखा गया था फुल फॉर्म से, Bay of Bengal Initiative Multi Sectoral Technical Economic Cooperation, ठीक। तो इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर की अगर बात कर ली जाए तो उन्नीस सौ सत्तावन में इसका स्टैब्लिशमेंट किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ढाका में है, ठीक है। और इसके टोटल मेंबर्स कितने हैं, ठीक है, इसमें टोटल सात मेंबर है, भारत है, नेपाल है, भूटान है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है, म्यांमार है और थाईलैंड है, ठीक है। आपको इसका सबमिट देखना है, करंट अफेयर से अपडेट करना है इसे। नेक्स्ट जी सेवन की अगर बात कर लिया जाए तो टोटल सात मेंबर होते हैं इसमें, इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर है 1975। जर्मनी है, फ्रांस है, इटली है, इंग्लैंड है, यूएसए है, कनाडा और जापान इसके सदस्य है। और आप इससे सबमिट में अपडेट करेंगे। ये सभी करंट अफेयर का क्वेश्चन है सबमिट से, इसलिए यहाँ पर मैंने क्वेश्चन मार्क कर रखा है क्योंकि कुछ आपका भी वर्क होना चाहिए, अदरवाइज सारी चीज़ें मिल जाने के बाद फिर लोग मेहनत करना छोड़ देते हैं। बाकी मैं करंट अफेयर में उसे अपडेट करवाऊंगा ही, ठीक। नेक्स्ट तो हम चलते हैं जी ट्वेंटी पे।
तो इस्टेब्लिशमेंट ईयर की अगर बात कर लिया जाए तो 1999। कितने कंट्री है तो टोटल इसमें मेंबर कितने हैं तो 19 कंट्री है, साथ के साथ यूरोपियन यूनियन भी है। इसकी सबमिट देख लिया जाए तो मैंने यहाँ करवा दिया है, 2022 की सबमिट इंडोनेशिया में और 2023 की सबमिट भारत में होने वाली है जी ट्वेंटी की। जी फोर की बात की जाए तो जी फोर में आपको याद रखना चारों मेंबर कौन कौन है इसके, ठीक है, इसलिए नाम ही है G four, Germany, India, Japan और ब्राज़ील। नेक्स्ट क्वाड, क्वाड की जो स्थापना ही की गई थी या इसकी नींव रखी गई थी, मेन जो चाइना का जो अगर बात कर लिया जाए जो मतलब कि काफ़ी ज़्यादा उसकी हिंद महासागर की तरफ अपने प्रभाव को काफ़ी ज़्यादा वो बढ़ा रहे थे, ठीक है, इसी कारण जो है क्वाड की स्थापना की गई थी। और मेनली अगर बात कर लिया जाए क्वाड की स्थापना कब हुई थी तो 2012 में हुई है, ठीक है। और इसके टोटल कितने मेंबर है तो टोटल चार मेंबर है, इंडिया है, ऑस्ट्रेलिया है, यूएसए है और आपका जो है जापान है, ठीक है, इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। चीन के जो बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए हिंद महासागर, हिंद महासागर में जो भी चीन का अपना प्रभाव बढ़ रहा है उसको रोकने के लिए इस क्वाड की स्थापना की गई है। मालाबार अभ्यास भी जो होती है यही करती है, क्वाड जो होती है चारों मिल करके मालाबार अभ्यास करती है। तो जब हम अभ्यास मिलिट्री एक्सरसाइज करेंगे तो वहाँ पर चीज़ें कंप्लीट कर रहे होंगे। Next European Union, very very important, अभी लेटेस्ट यूक्रेन और रसिया के बीच में जो भी विवाद चल रहा है, तो इस्टेब्लिशमेंट 1993 है। हेडक्वार्टर कहाँ है तो ब्रसेल्स बेल्जियम में है, ठीक है, ब्रसेल्स ब्रसेल्स बेल्जियम, बेल्जियम में है। टोटल मेंबर कितने हैं तो इसका 27 टोटल मेंबर है, जिसमें United Kingdom is not the member of EU, ठीक है, यूरोपियन यूनियन का जो है यूनाइटेड किंगडम मेंबर नहीं है। अभी रिसेंटली उसने वहाँ से मतलब लीव कर लिया, लीव मतलब कि उसे छोड़ दिया उस ग्रुप को, मतलब कि यूरोपियन यूनियन ग्रुप से बाहर आ गया यूनाइटेड किंगडम। टोटल कितने देश इसके सदस्य है तो 27 है। वहाँ की करेंसी क्या है इसमें, मतलब कि जितने भी देश है यहाँ पे जो करेंसी चलती है ये यूरो चलती है। इसकी तीन मेन ऑफिशियल लैंग्वेज आपको याद रखनी है, फ्रेंच, जर्मन और इंग्लिश, ठीक है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है तो उर्सुला वान डेल लेयन, ठीक है। तो आप इसका प्रोनाउंसिएशन देख ले खुद से। तो ये यूरोपियन यूनियन कितनी चीज़ें हैं, लिस्बन की संधि वगैरह भी आपको याद होना चाहिए। लिस्बन जो पुर्तगाल की राजधानी है, 2007 में लिस्बन की संधि हुई थी, ठीक है। और इसी संधि में जो कहा गया क्या था आर्टिकल 50 में कि अगर कोई भी यूरोपियन यूनियन से अलग होने की बात करता है, मतलब कि मतलब इस आर्टिकल के तहत यूरोपियन यूनियन से अलग होने की मतलब कि कोई भी चाहता है तो अलग हो सकता है, आर्टिकल 50 में ऐसा बात की गई थी। फिर रोम की संधि भी आपको याद होना चाहिए, 1957 में रोम की संधि हुई थी। और उसके बाद आपका हुआ था मैस्ट्रिच की संधि, ठीक है, नीदरलैंड की संधि भी आप उसे बोल सकते हो, 1992 में 7 फरवरी की हुई थी वो, ठीक है, 7 फरवरी 1992 में हुई थी, जिसमें आपका यूरोपियन यूनियन और उसकी जो मुद्रा है, ठीक है, वहीं पर डिसाइड किया गया था। यूरोपियन यूनियन की नींव रखी गई थी और उसकी मुद्रा जो है यूरो होगी, इसी संधि में चीज़ें की गई थी और उसको इंप्लीमेंट 1993 में भी किया गया था। तो ये सब थोड़ा सा पीसीएस लेवल का क्वेश्चन हो जाता है। बाकी पेरिस की संधि आपको याद होना चाहिए, 1951 में है। तो ये सारी चीज़ें हो गया आपका। चलिए नेक्स्ट यूरोपियन यूनियन यहाँ पे खत्म। नेक्स्ट नाटो, नाटो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाटो का फुल फॉर्म आपको याद रखना है North Atlantic Treaty Organisation. Establishment कब हुई थी? 1949 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रसेल्स बेल्जियम में। इट ये एक जो है आपका सैन्य गठबंधन है, यानी कि it's a military alliances है, ठीक है, मतलब कि ये एक सैन्य गठबंधन है।
और इसमें टोटल कितने मेंबर है तो टोटल तीस देश जो है इसके सदस्य है, थर्टी कंट्री। और तीसवा कंट्री कौन है जो लेटेस्ट अभी इस नाटो को ज्वाइन करने वाला मैसेडोनिया है। और यूक्रेन ने अभी ऑफिशियली मतलब कि मतलब इसमें शामिल होने के लिए अपना आ, मतलब कि लेटर भी लिख रखा है। इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज आपको याद रखनी है इंग्लिश और फ्रेंच। और यहाँ पर अभी यूरोपियन जब जाएंगे तो यहाँ पर फ्रेंच, जर्मन और इंग्लिश है, ठीक है। तो जर्मन इंग्लिश आपको याद रखना है, और सॉरी यहाँ पे जर्मन केवल याद रखना, बाकी इंग्लिश फ्रेंच यहाँ भी है, वहाँ भी इंग्लिश फ्रेंच आपको मिल जाएगा। Next, India and Ukraine is not the member of NATO, तो आपको ये याद रखना चाहिए भारत और यूक्रेन भी इसका सदस्य नहीं है। और जनरल सेक्रेटरी ऑफ नाटो की अगर बात कर लिया जाए, महासचिव कौन है, तो जेंस स्टोल्टनबर्ग है, ठीक है, जेंस स्टोल्टनबर्ग है। सबमिट दो हज़ार इक्कीस से कब हुई तो ब्रसेल्स में हुआ है। और दो हज़ार बाईस की सबमिट कब हुई तो कहाँ होने वाली है, तो मैड्रिड स्पेन में, ठीक। नेक्स्ट नेम की अगर बात कर लिया जाए नॉन अलाइंड मूवमेंट, ठीक है, नॉन अलाइंड मूवमेंट के हेडक्वार्टर कहाँ है तो इंडोनेशिया जकार्ता में है। सबमिट दो हज़ार इक्कीस आपको याद रखना चाहिए अजरबैजान, और दो हज़ार बाईस में कहाँ होगा तो उगांडा में होने वाला है। नेक्स्ट ब्रिक्स की अगर बात कर लिया जाए तो ब्रिक्स में सबसे पहले आपको याद रखना है कि स्टैब्लिशमेंट कब हुआ था इसका, तो दो हज़ार नौ को, दो हज़ार नौ में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई है। हेडक्वार्टर कहाँ है तो संघाई है। और इसके टोटल पाँच मेंबर है, बी से ब्राजील, आर से रसिया, आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका, ठीक है। और इसके सबमिट की अगर बात कर लिया जाए तो इसका सबमिट कहाँ हुई थी दो हज़ार इक्कीस में, तो इंडिया में। दो हज़ार बाईस में कहाँ हुई तो चाइना में हुई थी। और लास्ट में या फिर कह ले तो लेटेस्ट ज्वाइन करने वाला कौन है तो साउथ अफ्रीका है, ब्रिक्स को ज्वाइन किया था, ठीक। ये भी आपसे सवाल बन सकता है। एससीओ की अगर बात कर लिया जाए तो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, तो स्टैब्लिशमेंट ईयर जो है दो हज़ार इक्कीस है, दो हज़ार एक है। और हेडक्वार्टर कहाँ है तो बीजिंग में, बीजिंग में जो इसकी हेडक्वार्टर है। टोटल नौ मेंबर है, ये आपको याद रखना है कि इसके लास्ट मेंबर कौन थे, यानी कि लेटेस्ट जो ज्वाइन किए कौन, ईरान ने ज्वाइन किया है। और भारत भी इसका सदस्य, ये भी याद होना चाहिए, भारत और पाकिस्तान दोनों ने दो हज़ार सत्रह में ज्वाइन किया था एससीओ को, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस के सबमिट कहाँ हुई थी तजाकिस्तान में। दो हज़ार बाईस के सबमिट कहाँ हुई थी तो उज्बेकिस्तान में हुआ था। इंटरनेशनल सोलर अलायंस I S A, ठीक है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस कहाँ है, तो मतलब कि इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है तो गुरुग्राम में है। स्टैब्लिशमेंट ईयर दो हज़ार पंद्रह को, और इसके जो फाउंडर है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के कौन है, मैक्रोन जो फ्रांस के प्रेसिडेंट है और मोदी जी है। नेक्स्ट इसके प्रेसिडेंट अगर आपसे पूछ लिया जाए तो अजय माथुर है। तो ये सारे जितने भी इंस्टीट्यूशन है, इससे बाहर फिर आपका सवाल नहीं बनने वाला। इंटरपोल के आपको फुल फॉर्म याद होना चाहिए, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में है। प्रेसिडेंट कौन है तो अहमद नसर अल रईसी है, ये याद होना चाहिए इसके प्रेसिडेंट और हेडक्वार्टर, इसके full form international criminal police organisation. और प्रेसिडेंट कौन है तो अहमद नसर अल रईसी, और हेडक्वार्टर कहाँ है तो लियोन फ्रांस में है। यूनेस्को, यूनेस्को का फुल फॉर्म याद होना चाहिए, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। यूनेस्को का full form United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Headquarter की अगर बात कर ले जाए तो कहाँ है, पेरिस फ्रांस में है।
1946 एस्टैब्लिशमेंट ईयर है। प्रेसिडेंट इसके कौन है? तो ऑड्रे अजोले है, ठीक है, ऑड्रे अजोले है। और कलिंगा जो अवार्ड दिया जाता है, कलिंग पुरस्कार जो दिया जाता है साइंस के क्षेत्र में, वो आपका यूनेस्को ही देती है। और it is ये जो आपका विश्व विरासत स्थल जितने भी है, ठीक है, वो लिस्टिंग वगैरह जो भी करती है यूनेस्को ही करती है। तो World heritage site की जो भी लिस्टिंग करती है वो कौन करती है? तो यूनेस्को करती है। Next ADB, Asian Development Bank, इसकी हेडक्वार्टर आपको याद रखेंगे मनीला फिलीपींस में है, इस्टेब्लिशमेंट 1966 में। और इसके प्रेसिडेंट आपको याद रखना है असाकावा, ठीक है, Asakawa. Next 32 FAO food agriculture organisation, इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो रोम में है, इटली है। इटली से फूड आप याद रख सकते हैं इस प्रकार से। और 1945 में स्टैब्लिशमेंट ईयर है। प्रेसिडेंट कौन है? तो क्यो डोंग्यू है, ठीक है, क्यो डोंग्यू है। इसके करंट अफेयर्स में आप इसे अपडेट करते रहेंगे। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, इसके हेडक्वार्टर कहाँ है? तो रोम इटली है, फूड से इटली है, इस तरह से भी याद रख सकते हैं। और इसके प्रेसिडेंट कौन हो गए? डेविड व्यासले, ठीक है, David Beasley. World Economic Forum 1971 establishment year है और इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में है। और नेक्स्ट 35 इंटरनेशनल कोर्ट जस्टिस, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका, इसका हेडक्वार्टर पूछा जाता है, हेग में है, नीदरलैंड में जो है आपका, ठीक है। और इसका प्रेसिडेंट कौन है? तो जॉन डोंग ह्यू है, ठीक है, जॉन डोंग ह्यू है। फाइनली अब लास्ट हम लोग पहुंच गए हैं 36 में IAEA, international atomic energy agency, जिसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? वियना ऑस्ट्रिया में है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो राफेल, आपको याद रखना है। OPEC organisation of petroleum export country, जो भी कंट्री एक्सपोर्ट करती है पेट्रोलियम, उसका ही एक ग्रुप है ये ओपेक, जिसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वियना ऑस्ट्रिया में है। इसके प्रेसिडेंट कौन है? तो हैथम अल गईस है, ठीक है, हैथम अल गईस है। और अंतिम अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है? तो पेरिस फ्रांस में है। तो फाइनल ये 38 आपके जितने भी ऑर्गेनाइजेशन थे, पूरी की पूरी चीज़ें कंप्लीट होती है। इस्टेब्लिशमेंट ईयर, हेडक्वार्टर, उसके प्रेसिडेंट, उसके सबमिट, उसके जितने भी टोटल मेंबर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो जो संस्था के थे, सब कुछ यहाँ आपका हो गया है। फाइनली इससे बाहर अब आपका सवाल नहीं बनने वाला है। बाकी जो सबमिट मिस आउट है उसको हम करंट अफेयर में भी करेंगे कंप्लीट। और अब ये यहाँ से टॉपिक कंप्लीट होता है आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की, जहाँ से एक सवाल आपके फिक्स है अगर बात कर लिया जाए TCS की। तो चलिए हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर भी करेंगे। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।